Hey traders, welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी कल क्या मूव कर सकता है, राइट, और निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के सेंटिमेंट्स क्या हो सकते हैं। उसी के साथ साथ अपन ये भी देखेंगे कि मार्केट ने आज किस तरीके से मूव करा, मार्केट में क्या सेंटिमेंट्स बने थे और कल के सेटअप्स और इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में भी बात करेंगे। एंड गाइस, मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो, प्लीज़ गाइस कमेंट करो। आपको पूरा अधिकार है कमेंट करने का। और गाइस कमेंट करने में शर्माओ मत, कमेंट करो गाइस, क्योंकि आप कमेंट करोगे तभी तो आपके आपके जो क्वेश्चंस है उसके आंसर्स मिलेंगे। ओके, तो गाइस सबसे पहले अपन देख लेते हैं यहाँ पे bank Nifty. Okay, bank Nifty का मैं सबसे पहले यहाँ पे स्विच करूंगा टाइम फ्रेम एक दिन का, यानी अपन वन डे के टाइम फ्रेम में सबसे पहले यहाँ पे एनालिसिस करेंगे कि वन डे के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे मार्केट ने क्या मूव दिखाया है। और अगर मैं यहाँ पे आपको फ्राइडे का मूव दिखाऊं, अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हो ना, तो देखो फ्राइडे का अगर अपन मूव यहाँ पे एनालिसिस करें तो फ्राइडे के दिन यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनी थी, राइट। और ये कहाँ पे बनी है गाइस, ये बनी है, अगर आप यहाँ पे एनालिसिस करो तो यहाँ पे देखो ये अप ट्रेंड चल रहा है अभी, राइट। अप ट्रेंड के अंदर यहाँ पे मार्केट टॉप के ऊपर अगर हैमर बनाता है तो मार्केट में एक रिवर्सल के चांसेस बन जाते हैं, राइट। जब भी कोई हैमर, और ये हैमर कैंडल का कौन सा फॉर्म है, ये हैमर कैंडल का हैंगिंग मैन फॉर्म है। क्लियर हो गाइस, ये कहाँ पे बना है, ये टॉप पे बना है। यानी अप ट्रेंड के अंदर जब भी कोई ऐसी हैमर कैंडल बनती है ना, उसको हैंगिंग मैन बोलते हैं। और गाइस जब भी हैंगिंग मैन बनती है ना तो उसके चांसेस होते हैं कि मार्केट एक रिवर्सल दिखाएगा, यहाँ पे एक नेगेटिविटी शो कर सकता है मार्केट। बट गाइस अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा नोटिस करो, अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम कर दूँ ना इसको, तो अगर आप अच्छी तरह से यहाँ पे देख पाओगे कि मार्केट में आज कोई इतना बड़ा मूव नहीं आया है। मार्केट आज है ना अपने हाई और लो, यानी प्रीवियस हाई और लो को भी ब्रेक नहीं कर पा रहा था यहाँ पे। यानी मार्केट के अंदर आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे ना तो देखो यहाँ पे एक डोजी कैंडल फॉर्म हुई है, यानी मार्केट के अंदर बायर्स और सेलर्स का दोनों का बैलेंस था। मार्केट में इक्वली बायर्स भी थे और इक्वली सेलर्स भी थे। ओके गाइस, वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे ना यहाँ पे, तो आपको ये क्लियर हो जाएगा कि मार्केट आज एक कंफ्यूजन मोड में था। मार्केट में कुछ ज़्यादा मूव्स देखने को नहीं मिले। मार्केट ना तो अपने हाई को ब्रेक कर पाया और मार्केट ना ही अपने लो को ब्रेक कर पाया यहाँ पे। ओके, तो गाइस अब मैं यहाँ पे स्विच कर लेता हूँ फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे, जो कि अपना इंटरडे टाइम फ्रेम होता है, जो कि लेवल्स निकालने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अपन वन डे का टाइम फ्रेम देखते हैं ताकि अपन एक ट्रेंड आइडेंटिफाई कर पाए कि ट्रेंड कौन सा चल रहा है और क्या मूव चल रहा है उसके अंदर, राइट। तो गाइस 15 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो देखो 15 मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली अगर अपन यहाँ पे देखें तो गाइस 19 तारीख का एक इंपॉर्टेंट लेवल था यहाँ पे। आप अगर यहाँ पे नोटिस करो ना तो 19 तारीख का हाई था ये। मार्केट 19 तारीख के हाई को भी यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पाया और गाइस मार्केट है ना 19 तारीख के लो को भी यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पाया। क्लियर है, मतलब मार्केट के अंदर आज इतनी स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिली। मार्केट काफ़ी कंफ्यूजन चल रहा था आज। मार्केट आज थोड़ी सी यहाँ पे गैप डाउन देता है, हल्का सा गैप डाउन देता है, राइट, यानी एक फ्लैट ओपनिंग देता है। फ्लैट ओपनिंग देने के बाद में मार्केट अपने हाई के प्रीवियस हाई रहता है, प्रीवियस हाई के पास में जाता है और वहाँ से एक रिजेक्शन लेता है। रिजेक्शन लेने के बाद में मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेट करते हुए मार्केट स्लो एंड यहाँ पे नीचे आता है। और गाइज यहाँ पे एक ट्रेड लाइन भी ड्रॉ हो रही थी, अगर मैं आपको यहाँ पे आपको जूम आउट करके दिखाऊं तो देखो गाइज यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न भी बन रहा है, किस तरीके का मूव मार्केट के अंदर एक्सेप्टेड रहता है कि कौन सा मूव आ सकता है। देखो यहाँ पे एक चार्ट पैटर्न बन रहा है, क्लियर है गाइस। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे एक चार्ट पैटर्न बन रहा है। ये कौन सा चार्ट पैटर्न है आपको ये कमेंट करके बताना है, ओके। एंड गाइस जब भी है ना इसका हाई आप देखोगे ना, मार्केट या तो इसके अपर रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दे, या तो रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दे, या सपोर्ट को ब्रेक कर दे। जिस जिस भी डायरेक्शन में ये मूव करेगा ना, या जिस डायरेक्शन को ये ब्रेक करेगा, मार्केट उसी डायरेक्शन में मूव करेगी। लेकिन गाइज यहाँ पे आपको है ना कोई भी जल्दबाजी नहीं दिखानी है, कुछ भी नहीं करना है, कोशिश करनी है कि मार्केट को सस्टेन होने देना है, राइट। क्लियर है गाइस। यहाँ पे अपन को पैटर्न तो दिख रहा है, लेकिन क्या करना है ना कि जैसे मान लो अगर मार्केट यहाँ पे इस मान लो ब्रेकडाउन देता है, ब्रेकडाउन देने के बाद में इमीडिएटली यहाँ पे नहीं घुसना है, आपको मार्केट को सस्टेन होने देना है, मार्केट को रिटेस्ट करने देना है। रिटेस्ट करने के बाद में अगर यहाँ पे नेगेटिव सिनेरियोज बनते हैं, अगर आपको नेगेटिव इमोशंस दिखते हैं ना कैंडल्स के अंदर, तो आप यहाँ पे एक पोजीशन बिल्ड कर लेना, अदरवाइज आपको अवॉइड करना है। क्योंकि जब भी ऐसे कोई पैटर्न्स बनते हैं ना, पैटर्न्स बनने के बाद में ऑलवेज यहाँ पे एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है, राइट। तो वो ट्रैप भी हो सकता है, ऑपरेटर्स भी यहाँ पे इंक्लूड हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ओके। तो हो सके तो आपको यहाँ पे है ना वेट करना है, एक एक अच्छा खासा यहाँ पे सिनेरियो बनने देना है, ओके गाइस। तो अगर मैं आपको कल के बारे में बताऊँ तो देखो कल का अपना जो इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, एक तो ये रहेगा, राइट, ये मार्केट का हाई हो गया और ये मार्केट का यहाँ पे लो हो गया। मार्केट के हाई और लो को यहाँ पे मेंटेन करके रखना है। उसके साथ ही अगर मैं आपको बताऊँ यहाँ पे तो देखो यहाँ पे पैटर्न भी बन रहा है, तो पैटर्न के ब्रेकडाउन के बारे में भी ध्यान रखना है कि मार्केट जिस डायरेक्शन को ब्रेक करेगा ना, आपको बस उस डायरेक्शन को पकड़ना है और वेट करना है रिटेस्ट का कि मार्केट एक बार एटलीस्ट रिटेस्ट करे, एक अच्छा डायरेक्शनल मूव दिखाए यहाँ पे, और एक्सेप्ट तो है देखो, ओके गाइस। तो ऑल ओवर मार्केट का आज का सेंटीमेंट देखे तो मार्केट काफ़ी कंफ्यूजन था। आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर मान लो मार्केट यहाँ पे कल अगर गैप अप दिखाता है, गैप अप दिखाने के बाद में आपको ये देखना है कि ट्रेड लाइन के ऊपर सस्टेन होता है कि नहीं होता है, राइट। यहाँ पे अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर पाता है कि नहीं कर पाता, वो भी अपन को यहाँ पे नोटिस करना है। सेकेंडली अगर कोई भी डायरेक्शन हो, जैसा कि अगर मैं आपको यहाँ पे एफ I I और डी I data अगर मैं यहाँ पे आपको शो करूँ थोड़ा सा, अगर यहाँ पे आप ध्यान दोगे ना तो देखो यहाँ पे एफ I I data, ये देखो यहाँ पे, राइट, एफ I data है। एफ I data के अंदर अगर आप देखो यहाँ पे तो देखो सेलिंग भी नहीं हुई है, बाइंग भी नहीं हुई, इक्वली यहाँ पे सब कुछ चल रहा है। और इसके अकॉर्डिंगली आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको कल वेट करना है, मार्केट को थोड़ा सस्टेन होने देना है। जब तक मार्केट सस्टेन नहीं होगा आपको कोई भी मूव नहीं करना है, कोई भी अभी तक डिसाइड करके नहीं रखना है कि किस हिसाब से आपको काम करना है, राइट। तो गाइस इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखो। जैसे मार्केट यहाँ पे ओपन होता है ना, मार्केट के ओपन होने के बाद में आपको कुछ नहीं करना है। जैसे मार्केट कोई भी ओपनिंग दे, चाहे गैप अप दे चाहे गैप डाउन दे, जो भी सिनेरियो देता है आपको एक बार मार्केट को सस्टेन होने देना है। बिकॉज अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पैटर्न भी बन रहा है और मार्केट का कल का लो भी है यहाँ पे।
थोड़ा वेट करेंगे, ट्राई करेंगे मार्केट को समझने का, सस्टेन होने देंगे। और ऑलवेज फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको कुछ भी नहीं करना है, छेड़छाड़ नहीं करनी है किसी भी तरीके से। ओके गाइस, तो चलो अब देखते हैं अपन निफ्टी के अंदर क्या सिनेरियो बन सकता है कल का। तो निफ्टी का अगर मैं आपको ये यहाँ पे बताऊँ तो गाइस ये रही निफ्टी, अपनी प्यारी निफ्टी, दुलारी निफ्टी। इसको थोड़ा देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि ये क्या चाहती है। सबसे पहले अपन चलते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे। वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर आप यहाँ पे देखो तो देखो काफ़ी इंटरेस्टिंग सा सिनेरियो बन रहा है। कल मार्केट ने क्या किया, अगर मैं आपको उन्नीस तारीख का डाटा दिखाऊं, देखो उन्नीस तारीख को भी यहाँ पे एक हैमर कैंडल क्रिएट करी मार्केट ने, करी थी ना। इसके बाद में अगर आप देखो तो मार्केट ने आज निफ्टी के अंदर एक बुलिश कैंडल बनी है, काफी स्ट्रांग बुलिश कैंडल है ये। और ये कैंडल जब ये ये कैंडल क्या इंडिकेट कर रही है कि मार्केट यहाँ पे बुलिश हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सिंपल सा सिनेरियो आपको क्या करना है, मार्केट ने प्रीवियस हाई को यहाँ पे ब्रेक कर दिया, इसके ऊपर मार्केट सस्टेन हो गया है। अब निफ्टी के अंदर क्या सीन बनने वाला है कि निफ्टी यहाँ पे देखो आज मार्केट ने यहाँ पे बुलिश कैंडल दिखा दिया। अब इस बुलिश कैंडल का कल का अपन को हाई ब्रेक हाई मार्क करना है और यहाँ पे लो मार्क करके रखना है। जैसे यहाँ पे मार्केट जिस भी डायरेक्शन को ब्रेक करेगा ना, उसके अकॉर्डिंगली अपन यहाँ पे प्लान इनिशिएट करेंगे, जो भी सेटअप बनेगा उसके अकॉर्डिंगली अपन यहाँ पे जाएंगे। अब गाइस यहाँ पे सिंपल सा एक सिनेरियो तो देखने को ये मिल रहा है। अगर मैं इसको थोड़ा जूम आउट करूँ ना तो आप यहाँ पे देखोगे कि मार्केट देखो यहाँ पे अपना एक अप ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है, राइट। मार्केट यहाँ पे किस डायरेक्शन में चल रहा है, मार्केट यहाँ पे अप ट्रेंड में चल रहा है, राइट। और मार्केट यहाँ पे सस्टेन करके अगर प्रीवियस हाई को यहाँ पे ब्रेक कर देता है ना, तो कल एक अच्छा खासा मूव देखने को मिल सकता है। तो उसका वेट करेंगे, जल्दबाजी तो अपन को है नहीं, वो जल्दबाजी तो करनी नहीं है क्योंकि ट्रेडिंग इज 99% वेटिंग, आपको वेट तो करना ही पड़ेगा। अब मैं इसको इंट्राडे टाइम फ्रेम में कन्वर्ट करता हूँ। इंट्राडे के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। देखो मार्केट यहाँ पे क्या है, मार्केट अपने प्रीवियस हाई को यहाँ पे ब्रेक कर चुका है, राइट, और यहाँ पे सस्टेन होने की कोशिश भी करी है। अब अपन ये देखते हैं कि कल का मार्केट का इंपॉर्टेंट लेवल कौन कौन सा हो सकता है। एक तो देखो गाइस, कल का इंपॉर्टेंट अपना जो लेवल रहेगा निफ्टी के लिए, तो आज के मार्केट का हाई, राइट, एंड मार्केट के कल का लो। अब इसके अंदर ये देखना है कि मार्केट कहाँ पे ओपनिंग देता है। अगर मार्केट कल गैप डाउन देता है ना, गैप डाउन देने के बाद में आपको देखना है इस लेवल पे मार्केट सस्टेन करता है कि नहीं करता। मार्केट के रिटेस्ट का वेट करना है और कुछ नहीं करना। अगर इसके ऊपर सस्टेन होता है, अगर मार्केट गैप अप देता है ना, तो गैप अप, अगर मान लो मार्केट गैप अप देता है, गैप अप देने के बाद में मार्केट अगर नीचे आता है ना, तो आपको इस लेवल का वेट करना है। अगर मार्केट यहाँ पे सस्टेन करता है ना, तो आप यहाँ पे एक अच्छे खासे एसएल के साथ अप साइड के लिए जा सकते हो। अगर मार्केट कल गैप डाउन देता है तो गैप डाउन देने के बाद में आप एक डाउन साइड के लिए यहाँ पे प्लान कर सकते हो, लेकिन आपके लिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है। अब ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पे कैसे निकला है, अगर आप एफ आई बी लोगे ना, यहाँ पे एफ आई बी का अगर मैं लो टू हाई यहाँ पे मार्क करूंगा ना, तो देखो फिफ्टी परसेंट का लेवल आ रहा है यहाँ पे। ओके, देखो ये फिफ्टी परसेंट का लेवल आ गया। अगर मार्केट यहाँ पे रिट्रेसमेंट करता है तो रिट्रेसमेंट करने के बाद में आप यहाँ पे कॉल का कॉल डायरेक्शन में जा सकते हो, कॉल का एक ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। बट कंडीशन क्या है कि आपको यहाँ पे सस्टेन होने देना है मार्केट को, बिना सस्टेन हुए आप यहाँ पे कुछ भी नहीं करोगे।
ओके, तो आपको वेट करना है, कुछ नहीं करना है। और गाइस ज़्यादा कंफ्यूजन में नहीं रहना है कि क्या करें, किस तरीके से करें। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, अगर आपको सीखना है, अगर आपको लगता है कि यार एक्चुअल में मुझे अब ट्रेडिंग में सीखना चाहिए, मैंने काफ़ी हथकंडे आजमा लिए, मैं टिप्स भी ले लिए, मैंने कॉल्स भी ले लिए, सब कुछ कर लिया, किसी भी चीज़ में दिक्कत होती है ना, अगर आपको अब ऐसा लग रहा है कि यार अब मुझे लर्निंग करनी चाहिए, तो गाइस आप हमारी स्ट्रीम में जुड़ सकते हो। मैं ऑलवेज मार्केट टाइम पे, मार्केट डेज में नौ बज के दस मिनट पे मैं ऑलवेज लाइव आता हूँ। लाइव आने के बाद में गाइस वहाँ पे जो भी लर्निंग्स होती है ना, जो भी अपने मेंबर्स होते हैं, हम काफ़ी अच्छी लर्निंग्स निकालते हैं और जो भी आप कमेंट करोगे ना, सारी चीज़ का जवाब मिलेगा आपको, आपको हम निराश नहीं करेंगे। ओके गाइस, तो I hope आपको हमारी जो ये वीडियो है पसंद आई हो, आपको एनालिसिस थोड़ी बहुत समझ में आई हो। बाकी गाइस अब से ऑलवेज आपको एनालिसिस की वीडियोस मिलती रहेगी, बस देखते रहिए, समझते रहिए। और गाइस लर्निंग पे फोकस करना है, कोई भी कॉल और टिप्स के चक्कर में नहीं पड़ना है। एंड गाइस रिक्वेस्ट है आपसे, शॉर्टकट्स ढूंढना बंद कर दो, हो सके ना तो थोड़ा आ, एक प्रोसेस के साथ आगे बढ़ने की सोचो। ओके गाइस, तो गाइस चलिए फिर मिलते हैं कल की स्ट्रीम पे, वेट करूंगा आप सबका। And guys thank you so much video देखने के लिए। एंड गाइस अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। Okay then guys see you soon, bye.